नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में मैंने आपसे कुछ वैल्यूएबल पॉइंट शेयर किए हैं जो आपको कॉन्फिडेंस डेवलप करने के लिए यूजफुल होंगे। फर्स्ट पॉइंट है डेवलप your physiology. इस पॉइंट का मतलब ये है कि एक हेल्दी डाइट को फॉलो करके, अपनी पर्सनालिटी इंप्रूव करके, बॉडी स्ट्रक्चर को इंप्रूव करके, अपने बिहेवियर को इम्प्रोवाइज करके आप कॉन्फिडेंस लेवल को बढ़ा सकते हैं। जितना आप फिजिकली अपने आप पे प्राउड करेंगे उतना ही कॉन्फिडेंस लेवल आपका बढ़ता जाएगा। तो जितना आप अपने फिजिकल स्ट्रक्चर को इम्प्रोवाइज करेंगे उतना ही आप रेगुलर बेस पे अपने कॉन्फिडेंस लेवल को बढ़ा पाएंगे। सेकंड पॉइंट है ट्रेन your mindset. मैं कॉन्फिडेंट हूँ, ये मैं कर सकता हूँ, इन चीजों को रेगुलर बेस पे बोल करके आप अपने कॉन्फिडेंस लेवल को बढ़ा सकते हैं। जितना आप अपने आप से कहेंगे कि मैं कॉन्फिडेंट हूँ, मैं कॉन्फिडेंट हूँ, वैसे ही आपके माइंड की हार्डवायरिंग सेट हो जाएगी। एक टाइम पर आप कॉन्फिडेंट होंगे अपने आप को लेकर के, अपने वर्क को लेकर के कि हाँ मैं ये कर सकता हूँ, मैं इसमें जरूर कामयाब होऊंगा। थर्ड पॉइंट है your environment. हमारे एनवायरनमेंट का हमारे डीप लेवल में बहुत ज्यादा इफेक्ट पड़ता है। अगर हमारा एनवायरनमेंट ऐसा है जो हमें बूस्ट करने वाला है, हमें कॉन्फिडेंस दिलाने वाला है हमें, तो हम डीप लेवल पर कॉन्फिडेंस हो सकते हैं किसी चीज को लेकर के। अपने एनवायरनमेंट को ऐसे सेट करके जो हमें कॉन्फिडेंस दिलाए तो हम कॉन्फिडेंस को डेवलप कर सकते हैं। हमारे फियर्स, हमारी वैल्यूज, हमारे बिलीफ्स, सब कुछ हमारे एनवायरनमेंट से ही तय होता है। अगर हमारा एनवायरनमेंट बहुत अच्छा है तो हम अपने कॉन्फिडेंस लेवल को बढ़ा सकते हैं। एक और चीज जो आपको इस चीज में हेल्प करेगी वो है आपका फ्रेंड जोन। हम अपने दोस्तों को अपने तरह से चूज करते हैं। अगर हमारे दोस्त ऐसे हैं जो हमें इंस्पायर करने वाले हैं या फिर हमें कॉन्फिडेंस दिलाने वाले हैं, तो हम ज़्यादा टाइम तक कॉन्फिडेंस रह सकते हैं और अपने आप में कॉन्फिडेंस को फील कर सकते हैं। तो अपने फ्रेंड जोन को सिलेक्ट करना ये हमारी जिम्मेदारी है। अगर हम इसमें कामयाब हो जाते हैं तो हमें ऐसे दोस्त मिलेंगे जो हमें कॉन्फिडेंस फील करा सकते हैं। फोर्थ पॉइंट जिससे आप अपने कॉन्फिडेंस लेवल को बढ़ा सकते हैं, do what you afraid of on a regular base. इस पॉइंट का मतलब ये है कि उन चीजों को करके जो आपको डराते ही है, उन चीजों को रेगुलर बेस पे करके आप अपने कॉन्फिडेंस लेवल को बढ़ा सकते हैं। स्टार्टिंग में उन चीजों को करने में डर लगेगा, लेकिन रेगुलर बेस पे उन चीजों को करके एक टाइम पर वो चीजें खत्म हो जाएगी और हमारे कॉन्फिडेंस लेवल को बढ़ाने में हमारी हेल्प करेंगी। उन चीजों को रेगुलर बेस पे करके जो हमें डराती है, अपने कॉन्फिडेंस लेवल को हम धीरे धीरे करके डेवलप कर सकते हैं। फिफ्थ पॉइंट है, किसी एक अल्टीमेट गोल की तरफ बढ़ने से पहले कुछ छोटे छोटे गोल्स को डिसाइड करें और उनको खत्म करते जाएं धीरे धीरे करके। लेकिन मीन टाइम में जो आपका अल्टीमेट गोल है उसको आप भूल जाए, नहीं तो आप ज्यादा टाइम तक उस अल्टीमेट गोल के बारे में सोचते रहेंगे और जो आपके करंट बेस पे जो गोल्स है आप उनको नहीं कर पाएंगे। साथ में आपके माइंड पे ज्यादा वर्कलोड नहीं होगा कि मुझे इस गोल को अल्टीमेटली खत्म करना है, लेकिन आपके पास एक छोटा गोल होगा, कुछ छोटे छोटे गोल्स को बन के एक अल्टीमेट गोल बनेगा जिसको आप पूरा कर पाओगे और साथ ही अपने कॉन्फिडेंस लेवल को भी बढ़ा पाओगे।
That's all in this video. Thanks for watching. Please video को लाइक एंड शेयर जरूर करिएगा।